हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। मैं हूं Karan Bhatt और आज हम लोग बात करने वाले हैं हमारे स्टैंडर्ड ट्वेल्थ के ocm का सेकंड एलिमेंट ऑफ डायरेक्शन, जिसे नाम कहते हैं हम लोग motivation. एक्चुअली हमारा सिक्स चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है directing ocm में, और उसमें हम लोग ये टॉपिक चलवा रहे हैं कि elements of directing कौन से कौन से हैं। लास्ट टाइम हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में देखा था कि सुपरविजन क्या होता है। इस लेक्चर में बात करने वाले हैं motivation क्या होता है। Motivation is the internal feeling which encourages a person to work. मतलब कि एक इंसान को प्रोत्साहन देती कोई चीज़ हो कि भाई मुझे ये काम करना है, मुझे ये काम करना अच्छा लगता है, ऐसी कोई चीज़ हो तो वो है motivation, ठीक है। अब यहाँ पे जो एक वर्कर होता है उसकी कैपेसिटी और willingness to work, there is a difference between capacity and willingness to work, ठीक है। यहाँ पे जो हमारे मैनेजमेंट का जो एक ऑब्जेक्टिव होता है वो फेल हो जाएगा अगर वर्कर कैपेबल है लेकिन वो विलिंग नहीं है काम करने को, ठीक है। हमें पता है कि एक इंसान पहाड़ चढ़ सकता है लेकिन उसकी इच्छा ही नहीं है पहाड़ चढ़ने की, तो वो क्यों चढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एंटरप्राइज ऑब्जेक्टिव समझ लो कि हमें पहाड़ चढ़ना है, लेकिन इच्छा जो हमारा वर्कर है उसकी ये इच्छा ही नहीं है कि मैं पहला स्टेप आगे लूँ, तो कैसे हमारा एंटरप्राइज जो ऑब्जेक्टिव है वो अचीव हो पाएगा, ठीक है। तो ऐसे में मैन ही एक ऐसा फैक्टर है, मतलब कि पर्सन इंडिविजुअल ही एक ऐसा प्रकार हमारा फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है जिसकी वजह से हमारा प्रोडक्शन इंक्रीज हो सकता है, ठीक है। क्योंकि मशीनरी की स्ट्रेंथ फोर्टी थाउजेंड यूनिट्स है तो वो फोर्टी थाउजेंड यूनिट्स क्या करेगी, प्रोड्यूस करेगी पर डे। लेकिन जो पैकिंग स्ट्रेंथ है वो पैकिंग स्ट्रेंथ में इंसान मतलब कि वर्कर की हेल्प ली जा सकती है। तो पैकिंग का जो टाइम पीरियड होता है वो सपोज कि कोई अगर वर्कर कैपेबल है लेकिन वो अच्छे से काम नहीं कर रहा क्योंकि वो डीमोटिवेटेड है, तो जो फोर्टी थाउजेंड आ रही है वो फोर्टी थाउजेंड यूनिट्स को पैक करने में आठ घंटे लेगा। लेकिन समझो कि वर्कर मोटिवेटेड है, वो उस, वो विलिंगनेस है, उसके पास विलिंगनेस है कि उसे काम करना है और वो अंदर से मोटिवेटेड फील कर रहा है, तो ये यही दस घंटे का आठ घंटे का जो काम है वो छः से सात घंटे में कंप्लीट करके अपना वन आवर बचा सकता है और उसे दूसरे काम पे लगा सकता है, ठीक है। तो ऐसी ऐसी इस वे में ही possesses special ability and proficiency, ठीक है। और ये सब कब होता है, जब मोटिवेटेड वर्कर हो तब, ठीक है। अगर वर्कर मोटिवेटेड नहीं है तो ये चीज़ें भी आपको देखने को नहीं मिलेगी। अब motivation है वो पूरा एक वाइडर कंसेप्ट है, ठीक है। Motivation एक पूरा वाइडर कंसेप्ट है, क्योंकि क्या होता है कि जब एक इंसान काम करता है, जब एक इंसान काम करने की सोचता है तो उसका परफॉर्मेंस, उसका जो मोटिवेशनल फंक्शंस होता है वो अलग-अलग होता है, ठीक है। हर एक इंसान की अलग-अलग रहती है। को, कोई चीज, कोई इंसान को फिनेंशियल इंसेंटिव से motivation मिलता है, किसी को आप उसकी लोगों के बीच तारीफ़ कर दो तो उससे motivation मिलता है, किसी को एमिनिटीज़ प्रोवाइड करो, मतलब कि आप फ्री सर्विस लाइक आप अगर हमारे का होता है कभी कभी ऐसा कि भाई आप हमारे ऑर्गेनाइजेशन की जो भी हॉस्पिटल है या तो फिर जो भी शॉपिंग मॉल है, उसको आप फ्रीली यूज़ कर सकते हो। ऐसी एमिनिटीज़ आप प्रोवाइड करो तो जो हमारा वर्कर है वो मोटिवेट होगा। तो ऐसे वेरियस टाइप्स की मोटिवेशंस की टाइप है कि भाई आप फिनेंशियल वे में नॉन फिनेंशियल वे में एमिनिटीज़ प्रोवाइड करके अपने वर्कर को मोटिवेट करोगे। अगर जनरल टर्म्स में बात की जाए कि motivation का मीनिंग क्या होता है तो motivation means the process of stimulating people to perform action and to make it possible to have maximum work satisfaction ठीक है? मतलब motivation एक ऐसी प्रोसेस है जिससे हम हमारे वर्कर को, हमारे जो भी सारे एम्प्लॉयज़ है, उनको, जो एम्प्लॉयज़ है, उनको हम जो है इंस्पायर कर सके काम करने के लिए और मैक्सिमम वर्क सेटिस्फेक्शन उनको प्रोवाइड कर सके। ये अगर कोई प्रोसेस होती है तो वो है हमारा motivation ठीक है? ज्यूसियस करके एक हमारे बहुत बड़े विद्वान हो गए मैनेजर मैनेजमेंट के गुरु हो गए। उन्होंने कहा कि motivation is the act of stimulating someone or oneself to get desire course of action मतलब कि हम हमारे वर्कर के पास से हमारा जो भी एंटरप्राइज का गोल है वो अचीव कराना चाहते हैं तो ये नेसेसरी है कि हम उसे इंस्पायर करें काम करने को, हम उसे मोटिवेट करें काम करने को, ठीक है? और ये चीज़ जो हम लोगों ने करी, जो हम लोगों ने उसे इंस्पायर किया, उसे हम लोग कहेंगे motivation उसके बाद एक मॉर्गन करके प्रोफेसर थे, उन्होंने कहा कि motivation is the state of mind that leads the worker towards the objective मतलब कि motivation कुछ नहीं है, लेकिन एक स्टेट ऑफ़ माइंड है किसका? वर्कर का स्टेट ऑफ़ माइंड है कि वो जो है, हमारा एंटरप्राइज जो ऑब्जेक्टिव है, उसके लिए काम करे, ठीक है? उसके लिए मोटिवेटेड हो, ये एक स्टेट ऑफ़ माइंड है, ठीक है? ऐसा किसने कहा? मॉर्गन ने कहा। आपको जो भी ये तीनों में से जो भी डेफिनेशन अच्छी लगे जूसियस मॉर्गन और जनरल टर्म्स वाली, आप तीनों में से कोई भी एक लिख सकते हो वन मार्कर में या तो फिर लॉन्ग क्वेश्चन में एज एन इंट्रोडक्शन आप लिख सकते हो, ठीक है? आइए देखते हैं कि motivation की कैरेक्टरिस्टिक कौन सी कौन सी है। सबसे पहला इंटरनल इंस्पिरेशन। यहाँ पे हम किसी इंसान को motivation के लिए शब्द प्रोवाइड कर सकते हैं, फिनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन मोटिवेट होना ये तो अंदर से ही आएगा, अंदर इंसान के अंदर से ही आएगा, ठीक है। अब समझ लो कि मेरी कैपेसिटी है कि मैं पाँच लाख अगर मुझे कोई देगा तो मैं मोटिवेट हो जाऊंगा अपना जो भी काम कर रहा हूँ। से फॉर एग्जांपल मेरे को सैलरी डेढ़ लाख मिल रही है तो उस डेढ़ लाख की जगह मुझे तीन लाख की सैलरी हो जाएगी, मतलब मेरी डबल सैलरी हो जाएगी, तो मैं मोटिवेट हो जाऊंगा कि यार मेरा अच्छा काम देख के हमारे जो भी टॉप लेवल मैनेजर्स थे उन्होंने मेरी सैलरी बढ़ा दी, तो इससे एक मेरे को motivation मिल सकता है। अब मेरे को डेढ़ लाख बढ़ा है तब जाके motivation मिला, हो सकता है जो नीचे का वर्कर है उसकी सैलरी टेन थाउजेंड है, उस टेन थाउजेंड को आप ट्वेंटी थाउजेंड कर देते हो तो वो मोटिवेट हो जाएगा, ठीक है। या तो फिर कोई ऐसा वर्कर है जिसकी टेन थाउजेंड की सैलरी में वो काम कर रहा है, उसकी सैलरी आप लोगों ने पच्चीस हज़ार कर दी, फिर भी वो सेटिस्फाई नहीं है, क्योंकि उसे लगता है कि मैं जितनी सैलरी मुझे प्रोवाइड हो रही है उससे ज़्यादा कुछ काम कर रहा हूँ, ठीक है।
तो ये डिपेंड करता है और ये अंदर से आता है। ऐसा नहीं कि भाई मैं तेरे को जगाऊंगा, मैं स्टूडेंट्स को जाके कहूँगा कि भाई मोटिवेट हो जाओ, हमें एग्ज़ाम आ रही है, मोटिवेट हो जाओ, मोटिवेट हो जाओ। नो, ऐसा नहीं होता। एक्सचेंजेस कुछ होते हैं, मॉनेटरी बेनिफिट्स मिलते हैं, <coughs> एम्यूनिटीज़ का यूज़ करने को मिलते हैं, या तो फिर आप सौ लोगों के बीच में आपकी प्रशंसा की जाती है। आप लोगों ने देखा होगा बेस्ट एम्प्लॉय का, बेस्ट एम्प्लॉय का अवार्ड मिलता है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं इससे इंसान मोटिवेट होता है, बट अंदर से मोटिवेट होता है, ठीक है। कोई बाहरी प्रोसेस आके ऐसा नहीं कहेगा कि भाई चलो सो, सो, उठ जाओ अभी सोना के टाइम ख़त्म हो गया, मोटिवेट हो जाओ चलो, ऐसा कोई मशीन नहीं है, ठीक है। तो ये एक पूरी इंटरनल इंस्पिरेशन है। उसके बाद साइकोलॉजिकल कंसेप्ट, जैसे हम लोगों ने बात की इंटरनेशनल सॉरी इंटरनल इंस्पिरेशन के बारे में, इसी वे में motivation जो है एक साइकोलॉजिकल फेनोमेना है, ठीक है, वो मेंटल स्टेटस दिखाता है। आप लोगों ने यहाँ पे देखा होगा कि मॉर्गन ने ये कहा था कि motivation is a state of mind, ठीक है। ऐसी कोई परिस्थिति नहीं होती जब हम लोग कहते हैं कि मैं मोटिवेटेड हूँ, ठीक है, या तो फिर ऐसी कोई सिचुएशन नहीं होती जब हम लोग कहते हैं कि मैं डीमोटिवेटेड हूँ, ठीक है। ऐसा कोई सिचुएशन नहीं होता। motivation एक स्टेट ऑफ माइंड होता है, साइकोलॉजिकल कंसेप्ट होता है कि जब भी इंसान मोटिवेटेड होता है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा वर्क करने की कोशिश करता है। जब ज़्यादा इंसान खुश होता है वो तो वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हेल्प करता है, लोगों को जो उसको काम दिया गया है उसको कंप्लीट करने की ट्राई करता है, ठीक है। उसको अच्छा लगता है, उसका आजू बाजू पॉजिटिविटी एक छा जाती है, ठीक है। तो ये एक साइकोलॉजिकल कंसेप्ट है और कुछ नहीं है। Increase in efficiency of employee, सीधी सी बात है। अगर समझ लो कि मैंने पूरे साल अच्छा काम किया है, ये मुझे पता है, और मुझे जो हमारा ईयर एंड होता है तब जो सारे अवार्ड्स डिस्ट्रीब्यूट होते हैं उसमें मुझे best employee of the year का अवार्ड मिलता है, ठीक है। अब best employee of the year का अवार्ड मिला तो मैं अंदर से तो मोटिवेटेड हो ही जाऊंगा, लेकिन उसके बाद अगले दिन जब मैं ऑफिस जाऊंगा, जब मैं अपने वर्क पे जाऊंगा, तो मैं कुछ गलत काम करने पे या तो फिर मैं अपना जो वर्क है वो प्रॉपरली ना निभाने से कतराऊंगा कि यार मुझे तो बेस्ट एम्प्लॉय का अवार्ड मिला है और बेस्ट एम्प्लॉय अगर अपना काम ठीक से नहीं करेगा तो ये अवार्ड पे धब्बा लग जाएगा, तो मेरे को ज़्यादा से ज़्यादा काम करना पड़ेगा। मतलब पहले जितना काम कर रहा था उसे मेंटेन करने के लिए, ये जो अवार्ड मिला है मुझे उसे मेंटेन करने के लिए उससे भी ज़्यादा काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो इससे क्या होता है, एफिशिएंसी जो होती है एम्प्लॉय की वो बूस्ट हो जाती है, वो इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। जैसे कि हम स्टूडेंट्स को नहीं कहते यार कि भाई इस क्लास में ये स्टूडेंट सबसे बेस्ट है इसलिए उसे मॉनिटर बना दिया जाता है, तो उसे मॉनिटर बना दिया गया तो पैंसठ, साठ पैंसठ का जो भी क्लास है उसमें से पर्टिकुलर एक बंदे की ही तारीफ हुई तो आप समझो कि उस बंदे का मोराल कितना हाई होगा, ठीक है। सेम चीज़ यहाँ पे होती है। उसके बाद फोर्थ पॉइंट आता है कंटिन्यूस प्रोसेस।
ये जो motivation की प्रोसेस होती है वो ऐसा नहीं है कि भाई एक बार स्विच चालू की और स्विच बंद कर दी मतलब ख़त्म, नहीं। जब तक आपका एम्प्लॉय रहेगा, जब तक आपका बिजनेस ऑब्जेक्टिव रहेगा, तब तक उसे कंटिन्यूस गाइडेंस और डायरेक्शन की जो ज़रूरियात है वो होगी, ठीक है, एम्प्लॉय को। और साथ ही साथ उसको हर टाइम एंकरेज भी करना पड़ेगा। हो सकता है कि एक ही का एक का एक काम जो है वो बड़े लंबे समय के कर तक करके वो थक गया होगा और वो डिमोटिवेटेड फील करेगा कि क्या यार रोज़ जाके एक ना एक काम करने का। तो बेटर कि उसे मोटिवेट करो काम करने में। से फॉर एग्जांपल कि कोई टीचर होता है, समझ लो कि हम लोग ocm पढ़ा रहे हैं और मुझे क्लास में सिर्फ ट्वेल्थ का ocm ही पढ़ाने को बोले, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, हर साल एक ही एक ही सब्जेक्ट एक ही चैप्टर्स पढ़ा पढ़ा के बोर हो जाऊँगा। तो मैं चाहूँगा कि मुझे कुछ नया चेंज मिले, ठीक है। आपको भी होता है ना कि आप लोगों ने एक मोबाइल लिया है तो एक आध एक डेढ़ साल यूज़ किया, फिर आप लोग भी चाहोगे कि आपका नया मोबाइल आए। अपने ही जैसे कि दिवाली होती है तो आप फेस्टिवल में कैसा चाहते हो कि मुझे नए कपड़े मिले, थोड़ा चेंज आए लाइफस्टाइल में। या तो फिर पूरा साल होता है जब समर वेकेशन में हम लोग घूमने जाते हैं तो it's like a like an change in our life, like ठीक है, लाइक हम लोग का जो पूरा रेगुलर स्टफ चल रहे थे, स्कूल्स, ट्यूशन्स, होमवर्क जो चल रहा था, उससे ब्रेक लेके एक हम लोग थोड़ा पिकनिक विकनिक घूम के आए, तो हम क्या हो गया, एक चेंज मिला हमें। उसी वे में यहाँ पे क्या होता है कि एक एम्प्लॉय कंटिन्यूसली वर्क करता है तो उसे भी थोड़ा चेंज चाहिए, तो ये चेंज जो है वो motivation के रूप में उन्हें मिलता है और ये इस तरह से एक कंटिन्यूस प्रोसेस है पूरी। उसके बाद reduction in labour turnover ratio. Labour turnover ratio मतलब कि हर साल आपके यहाँ से कितने लेबर चेंज होते हैं। मतलब समझ लो कि 2020, 2019 था तो 2019 में आपके यहाँ पे 500 लेबर्स काम कर रहे थे, लेकिन जब 2020 आया तो 2020 में ये 500 में से 50 वर्कर्स चले गए, मतलब 450 हो गए। अब 2021 में समझ लो कि यही आंकड़ा 400 हो जा रहा है, मतलब कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में कहीं पे कुछ गड़बड़ है, क्योंकि हर साल 50-50 एम्प्लॉयज़ आपके यहाँ से जा रहे हैं। इसका मतलब कि आपका organisation proper manager proper work नहीं कर पा रहा। तो मोटिवेटेड एम्प्लॉय अगर होगा, ठीक है, तो वो जो है वो पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के साथ एक बड़े लंबे समय तक जुड़ा रहेगा, ठीक है। motivation हम लोगों ने बात की थी कि फिनेंशियली हो सकता है, नॉन फिनेंशियली हो सकता है। अब समझ लो कि हर एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें ऐसा होता है कि भाई 10 साल तक आपकी सैलरी नहीं बढ़ेगी, ठीक है। तो ऐसा एम्प्लॉय तो कंटाल जाएगा कि भाई महँगाई तो बढ़ रही है लेकिन आप सैलरी क्यों नहीं बढ़ाते। अब साथ में दूसरा एक ऑर्गेनाइजेशन ऐसा है जो अपने एम्प्लॉयज़ की सैलरी जो है हर साल टेन परसेंट बढ़ा दे। समझ लो कि आज दस हज़ार है तो प्लस अगले साल प्लस टेन परसेंट करके ग्यारह हज़ार सैलरी मिलती है उसे, ठीक है। तो ये जो एक हज़ार का उसके इंक्रीमेंट मिला तो उससे वो मोटिवेटेड हो जाएगा, तो उसे लगेगा कि भाई मैं ज़्यादा से ज़्यादा इस ऑर्गेनाइजेशन के काम साथ काम करूँ तो ज़्यादा से ज़्यादा हर साल मेरी जो सैलरी है वो बढ़ती जाएगी, ठीक है। दूसरे वे में अगर हम उन्हें अच्छा कोई अवार्ड प्रोवाइड करते हैं या तो फिर हमें उन्हें कोई अच्छी एमिनिटीज़ प्रोवाइड करते हैं, कुछ अच्छी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं ऑर्गेनाइजेशनल वर्क के वर्क से अलावा, ठीक है, या तो फिर हम उसे प्रमोशन दे के हेड बना देते हैं, तो ऐसे में जो वो पर्टिकुलर एम्प्लॉय है, लेबर है पर्टिकुलर, वो क्या समझेगा कि यार ये ऑर्गेनाइजेशन मेरे बारे में सोच रहा है तो मुझे भी इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सोचना चाहिए और मुझे उसे छोड़ना नहीं चाहिए, ठीक है। इस वे में जो है लेबर टर्नओवर रेशियो रिड्यूस होगा। उसके बाद अचीवमेंट ऑफ गोल्स। अब ये जो हम लोगों ने बात की अचीवमेंट ऑफ गोल्स की, ठीक है, ये क्या होता है कि हमारे जो वर्कर्स हैं उन्हें हम लोग जितना मोटिवेट ज़्यादा करेंगे उतना ही वो लोग इफेक्टिवली काम करेंगे, और इफेक्टिवली काम करेंगे इससे क्या होगा, जो हमारा गोल है, ऑर्गेनाइजेशनल जो गोल है, ऑब्जेक्टिव है, वो अचीव करने में ईजी होगा। उसके बाद वाइडर स्कोप, हम लोगों ने पहले ही बात कर ली कि motivation का जो स्कोप है वो पूरा ब्रॉड और वाइडर है, ठीक है। अब ये जो हमारे motivation में जो क्या कौन से कौन से टर्म्स इंक्लूड होते हैं आपको यहाँ देखने को मिलेंगे, need, motive, desire, emotion, aim, choice, will power, eagerness, temptations, ये सारे वो टर्म्स हैं जो आपको motivation में देखने को मिलेंगे। जैसे कि हर साल सैलरी बढ़ाना, ये एक टाइप की नीड हो जाती है, ठीक है, क्योंकि अगर आपके वर्कर्स को मोटिवेट रखना है तो, ठीक है। उसके बाद मोटिव, कि हम मोटिवेट रखना क्यों चाहते हैं हमारे वर्कर्स को, ताकि हम लोग हमारा जो भी ऑब्जेक्टिव है, जो भी ऑर्गेनाइजेशनल एम है, उसे जल्दी से जल्दी कंप्लीट करें। उसके साथ डिज़ायर, कुछ एम्प्लॉयज़ के डिज़ायर्स होते हैं, ठीक है, कुछ ऑर्गेनाइजेशंस के साथ काम करने में वो जुड़ेंगे। जैसे कि आप फ्यूचर में कहीं पे भी जॉब करने जाओगे तो आपकी भी उनके साथ, मतलब कि आपका जो भी बॉस है या जो भी आपका ऑफिसर है, उसके पास से कुछ अपेक्षाएँ रहेगी कि भाई ये मुझे थोड़ा सम्मान दे, थोड़ा मुझे इंक्लूड करे, ठीक है, वो मैनेजरियल प्रोसेस में। अगर इंक्लूड नहीं करता तो फिर आपको भी ऐसा लगेगा कि क्या यार इस ऑर्गेनाइजेशन में काम करके बकवास है, चलो छोड़ देते हैं, ठीक है। तो ये सारी वो चीज़ें हैं, वो सारे नीड्स है कि आपका मोटिवेशनल का जो ये पूरा एलिमेंट है वो बहुत ही वाइडर है। उसके बाद adopting changes in an organisation. अब क्या होता है कि मॉडर्न टाइम्स में जो हमारे फैक्ट्री है, जो बिजनेसेस है, उसमें नई नई टेक्नोलॉजी आती है, नया नया प्रोडक्शन आता है, प्रोडक्शन करने को होता है। तो इसी वजह से आपका जो प्रोडक्शन है, जो आपका सेल्स है, मार्केटिंग है, पूरा एरिया वो अफेक्ट करता है, क्योंकि नई टेक्नोलॉजी आ गई तो पूरी अब प्रोसेस भी सारी नई आई होगी। तो ऐसे में जो एम्प्लॉय होता है उसको ऐसा रहता है कि यार ये नई टेक्नोलॉजी आई है, मैं इसके साथ काम नहीं कर सकता, मैं काम करता हूँ, रिज़ाइन कर देता हूँ, छोड़ देता हूँ और जहाँ पे दूसरा जगह है वहाँ पे काम करना शुरू कर देता हूँ। ये नॉर्मल इंसान सोचेगा।
लेकिन अब जो मोटिवेटेड एम्प्लॉय है वो क्या करेगा, वो ये सोचेगा कि यार नई टेक्नोलॉजी आई है, इससे तो मुझे भी डेवलपमेंट होगा और हमारे ऑर्गेनाइजेशन का भी डेवलपमेंट होगा, हो सकता है मेरी सैलरी भी बढ़ जाए, हम मुझे बोनस भी अच्छा मिले, हो सकता है ना ये सारी चीज़ें। तो वो क्या करेगा, वो जल्दी से जल्दी ऑर्गेनाइजेशन में ये जो सारे चेंजेस हो रहे हैं उसे एडॉप्ट करना शुरू कर देगा। पुराना कोई एम्प्लॉय था, पुराना हेड था, वो चेंज होके नया हेड आया हुआ है, पुराना सीईओ था, नया सीईओ आया हुआ है, तो उसे जल्दी वो लोग एडॉप्ट करेंगे। टूल टू गेट कोऑपरेशन, ठीक है। अब मोटिवेटेड इंसान होता है ना, तो वो मोटिवेटेड इंसान को motivation जो है वो इंसान को जॉब सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करता है, ठीक है। और जहाँ पे जॉब सेटिस्फेक्शन होता है ना, जहाँ पे एक इंसान खुश होता है अपने काम से, ऐसे में वो ज़्यादा कोऑपरेटिव हो जाता है, ठीक है। समझ लो कि अब हम सारे स्टाफ मेंबर्स हैं, ठीक है, और अगर एक उस सारे स्टाफ मेंबर्स में से किसी एक कोई एक बंदा भी अगर खुश नहीं है अपने काम से, तो वो पूरे स्टाफ रूम का माहौल बिगाड़ देगा। लेकिन उसके जगह एक और बंदा है जो कि अपने काम से खुश है, अपने मेंबर्स के साथ खुश रहता है, वो प्रिंसिपल भी उनकी इज्जत करते हैं, तो ऐसे में वो बंदा मोटिवेटेड रहेगा, ठीक है, उन्हें वो जो है स्टाफ रूम का माहौल भी सबसे अच्छा रहेगा। तो ये एक टूल टू गेट कोऑपरेशन है। उसके बाद पॉजिटिव एटीट्यूड, जो भी इंसान मोटिवेटेड रहता है, जिसे हम लोग motivation प्रोवाइड पाते हैं, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है वो, तो ऐसा एम्प्लॉई हमारे लिए एक पॉजिटिव एटीट्यूड का काम करता है, ठीक है। अब मुझे पता है कि मेरे लिए ये मेरे जो बॉस है, मेरे जो एम्प्लॉयर है, मेरा जो ऑर्गेनाइजेशन है, वो मेरे लिए बहुत कुछ सोचता है और मुझे हर साल अवार्ड्स भी देते हैं, दिवाली बोनस भी देते हैं, मेरे को थोड़ा ट्रैवलिंग अलाउंस भी देते हैं, ठीक है। अगर ये मैं समझूंगा, ठीक है, तो मेरे अंदर एक पॉजिटिव एटीट्यूड आएगा टूवर्ड्स द ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। और हमारे जो भी सुपीरियर होंगे, जो भी मालिक होंगे, जो भी हमारे बॉस होंगे, हमारे जो भी साथी होंगे, कलीग्स होंगे, उनके प्रति मेरे में एक पॉजिटिव एटीट्यूड रहेगा, सम्मान वाली भावनाएं रहेगी, ठीक है। जिससे क्या होगा, एक पूरा पॉजिटिव नेचर आपके आजू बाजू बनेगा और आपका एंटरप्राइज गोल अचीव करने में ईजी रहेगा। इसके बाद आता है one of the functions of management. हमारा ये जो motivation है, वो motivation एक इम्पोर्टेंट पार्ट है मैनेजमेंट का, ठीक है। क्योंकि मैनेजर्स को क्या करना है, मैनेजर्स को अपने जो भी सारे वर्कर्स हैं उनके पास से काम लेना है। अब काम करना या काम देने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट और ज़्यादा टफ काम है काम लेना। किसी को यह कहना कि भाई तू मुझे ये काम करके दे और वो आपके लिए काम करे, ये है ना बहुत ही एक टफ सिचुएशन है, ठीक है। हर कोई ये नहीं करता, ठीक है। तो ये यहाँ पे ज़रूरी हो जाता है कि आपके एम्प्लॉयज़ मोटिवेटेड रहें ताकि वो आपकी बात मानेंगे और आपका जो भी काम हो गया वो करेंगे। और अगर आपका काम हुआ क्योंकि आप ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम कर रहे हो तो ऑर्गेनाइजेशन का भी काम हम लोग सक्सेस हुआ ऐसा मानेंगे, ठीक है। और इसी वजह से हमारा जो motivation है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे ये हम लोगों ने पढ़े element of directing, second element of directing था जिसका नाम है motivation. लास्ट लेक्चर आपको अगर सुपरविजन के बारे में जानना है तो आप लास्ट लेक्चर देख सकते हो। इस लेक्चर में हम लोगों ने पर्टिकुलरली motivation के बारे में बात की, उसकी मीनिंग क्या होता है, उसका एक छोटा सा शॉर्ट इंट्रोडक्शन लिया, उसके characteristics के बारे में जाना, और मैंने आपको बताया कि इन तीनों में से जो भी आपको पसंद आए वो आप डेफिनेशन लिख सकते हो। ठीक है, और ये सारे characteristics है जो हम लोगों ने डिस्कस किए motivation के। और आज के लेक्चर में, आज के सेशन में बस इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट सेशन में हम लोग एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है हायरार्की नीड्स बाय मैस्लो। ठीक है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है, लेकिन motivation भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ऐसा है नहीं कि motivation को हम लोग इग्नोर करेंगे, motivation और उसकी कैरेक्टरिस्टिक भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितना बाकी सारे टॉपिक्स। ठीक है गाइस, I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा और आप लोग नोट्स बना रहे होंगे। और अगर वीडियो पसंद आए तो एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है गाइज, और मिलते हैं अगले सेशन में हायरार्की नीड्स ऑफ मास्लो के, के नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।